काला बाजार, राम और शाम जैसी फिल्मों में अवीने करने वाली सबसे पॉपुलर अवीनेत्री वहिदा रह्मान ना केवल एक बहतरीन एक्टरेस हैं बलकि भरत नाचम डांसर भी हैं। जिसमें उन्होंने डांसर का रोल प्ले किया जो बेहत पसंद किया गया था। इसके बाद तेलकू फिल्म में लीड रोल करने के बाद उन्होंने बॉलिवुड में अंट्री ली और आज एक सफल अवीनेत्री बन चुकी हैं। इसी कारण उन्हें फिल्म ब्रेश्मा और शेरा में कुल बदू की भूमिका के लिए रास्ट ये फिल्म पुरसकार से भी सम्मानित किया जा चुका है। कि वहिदा रह्मान को दादा साहिब फाल की लाइफ टाइम अचीवमेंट अबॉर्ट से सम्मानित किया जाएगा। फिल्मों हैं अपने दमदार अभीने की चाप छोड़ी। इनमें प्यासा, काकज के फूल, चौदवी का चांद, साहिब बीवी और गुलाम। खामूशी जैसी फिल्में शामिल हैं, पांच दशक के करियर में उन्होंने अपनी किरदार को परफेक्शन के साथ निवाया, जिसकी वज़ा से उन्हें फिल्म रेश्मा और शेरा के लिए नैशनल अबॉर्ड से भी सम्मानित किया गया। पदमस्री और पदमेबूशन से सम्मानित वहिदा जी ने भारति नारी के समर्पन, कमिट्मेंट और ताकत का ऐसा उधारन पेश किया है जो कड़ी मेहनत की वदौलत अपने प्रोफेशन में एक्सिलेंस को अचीव कर सकती हैं। बता दें कि वहिदा रह्मान एक ऐसी फिमेल एक्टरस हैं जिन्होंने फिल्मों में कभी ब्रेक नहीं लिया। 1955 से लेकर अब तक फिल्मों में काम करती आई हैं। आखरी बार वो साल 2021 में फिल्म स्केटर गर्ड में नजर आई थी। फिल्मों में बहतरी नेक्टरिंग के लिए उन्हें कई प्रतिष्टे प्रुसकारों जैसे की पद मुसरी और पद में भूशन प्रुसकार से सम्मानित किया जा चुका है। तो वहीं अब जल्द ही उन्हें दादा साहे फाल के अवार्ड से भी सम्मानित किया जाएगा। फ्रांकले इस वीडियो में इतना ही एंटर्टीर्मेंट से जूरी अप्टेट्स के लिए देखते रहें स्पाइस निउस भारत।